नमस्कार। स्नातक प्रथम वर्ष हिंदी साहित्य के अंतर्गत हम हिंदी नाटक से क्या अभिप्राय है और नाटक की विकास यात्रा का अध्ययन कर रहे थे। इसी के अंतर्गत हमने प्रसाद पूर्व जो हिंदी नाटक है उनका अध्ययन किया था और उसी श्रृंखला में हम आज जो शेष रहे हैं नाटक जैसे कि प्रसाद युगीन हिंदी नाटक, प्रसादोत्तर स्वतंत्रता पूर्व हिंदी नाटक और स्वातंत्र्योत्तर हिंदी नाटक, इनका अध्ययन हम आज के इस वीडियो में करेंगे। प्रसाद युगीन नाटक, प्रसाद युगीन नाटकों से तात्पर्य है कि जयशंकर प्रसाद के समय के जो नाटक हैं उनका हम आज के इस पॉइंट में अध्ययन करेंगे। जयशंकर प्रसाद के आगमन से हिंदी नाटक को एक नई दिशा मिली, उसके विकास का एक नया मार्ग प्रशस्त हुआ। इस समय देश में राष्ट्रीय स्वतंत्रता आंदोलन चल रहे थे। देश की स्वतंत्रता के लिए लोग संघर्षरत थे और इस सांस्कृतिक राष्ट्रीय चेतना की लहर ने उस समय के साहित्य को भी प्रभावित किया। इसीलिए भारत के अतीत की खोज और वर्तमान समस्याओं, दुर्बलताओं से लड़ने का साहस प्रसाद के नाटकों से हमें मिला। ये कह सकते हैं कि जो जयशंकर प्रसाद के युग के नाटक थे और प्रसाद जी के नाटक थे, आ, उन्होंने हमारे भीतर, हमारे देश का जो अतीत था उसके प्रति गर्व जगाया, हमारे भीतर की जो दुर्बलताएँ थी उनको दूर किया और समस्याओं से जूझने की हमें प्रेरणा दी। आ, इस काल की एक महत्वपूर्ण बात यह थी कि पारसी थिएटर अपने चरम विकास पर था इस काल में और अत्यंत लोक प्रचलित भी था। इसलिए इस काल की नाट्य प्रवृत्तियाँ थी उस पर पारसी थिएटर का व्यापक प्रभाव पड़ा। इस युग के जो प्रमुख रचनाकार हैं उनमें, जैसा कि मैं पहले ही बता चुकी हूँ कि यह युग प्रसाद जी का युग था, तो सर्वप्रथम तो उनका नाम ही आएगा कि जयशंकर प्रसाद जी, आगा हाशर कश्मीरी, ना, नारायण प्रसाद बेताब, सुदर्शन और जीपी श्रीवास्तव इस युग के प्रमुख कह सकते हैं कि नाटककार थे। और इसी श्रृंखला में प्रमुख नाटककार और उनके जो नाटक थे उनका परिचय भी इस प्रकार से है, जैसा कि जयशंकर प्रसाद जी के नाटक थे कल्याणी, करुणालय, राजश्री, स्कंदगुप्त, इसके अलावा चंद्रगुप्त, अजात शत्रु, ध्रुव स्वामिनी और विशाख। यह जो नाटक थे जयशंकर प्रसाद जी के थे। आगा हश्र के जो नाटक थे उनके नाम है सूरदास, श्रवण कुमार, सीता, वनवास। और इसी प्रकार से नारायण प्रसाद बेताब, इनके नाटकों के नाम थे महाभारत, रामायण, कृष्ण, सुदामा। सुदर्शन जी ने जो नाटक लिखे उनके नाम क्रमशः इस प्रकार से है सिकंदर और धूप धूप छाह।
इस काल के नाट्य साहित्य अर्थात जो भी नाटकों की रचना की गई उसमें मुख्यतः पाँच प्रकार के नाटक दिखाई देते हैं। जैसा कि मैंने अभी विवेचन किया था उससे भी हमें पता चल रहा था कि जैसा कि जयशंकर प्रसाद जी के नाटक हैं वह ऐतिहासिक नाटक आते हैं। तो इसीलिए इस जो काल के नाटक थे, प्रसाद युगीन नाटक थे, उनको भी अध्ययन की दृष्टि से यह कह सकते हैं विषय की दृष्टि से पाँच भागों में हम बांट सकते हैं। जैसा कि सर्वप्रथम ऐतिहासिक नाटक, यह इस युग की सर्वाधिक महत्वपूर्ण प्रवृत्ति है। कौन से युग की? प्रसाद युगीन नाटकों की, कि जो इस युग में नाटक लिखे गए थे वह अधिकतर ऐतिहासिक थे। जैसा कि मैंने पूर्व भी बताया कि स्वतंत्रता की लहर उस वक्त चल रही थी और उसका प्रभाव जो हिंदी साहित्य था उस पर पड़ा। तो स्वतंत्रता की जो लहर कह सकते हैं या जो चेतना थी, तो जब साहित्य पर असर पड़ा तो उसमें क्या हुआ कि जो साहित्यकार थे उन्होंने भारतीय अतीत गौरव को लोगों के समक्ष रखा, उनमें स्वतंत्रता के प्रति जो भाव था वो जगाया, उनमें जन जागृति लाई। तो जन जागृति लाने में इतिहास के प्रति गर्व का भाव उत्पन्न करने में ऐतिहासिक नाटकों ने अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। प्रसाद जी ने राज्यश्री, विशाख, अजात शत्रु, स्कंदगुप्त, चंद्रगुप्त आदि ऐतिहासिक नाटक लिखे। बद्रीनाथ भट्ट ने दुर्गावती नाटक लिखा। इस युग के नाटककारों ने इतिहास संबंधी तथ्यों को कल्पना के मिश्रण से आकर्षित और प्रभावशाली बनाकर नाटकों में प्रस्तुत किया। देखिए, ये एक महत्वपूर्ण बिंदु है कि इतिहास संबंधी जो ऐतिहासिक नाटक है उसमें ऐतिहासिक तथ्य लिए गए हैं, लेकिन वह पूर्णतः ऐतिहासिक नहीं है, उसमें थोड़ा सा कल्पना का मिश्रण भी किया गया है। क्योंकि अगर हम ज्यों का त्यों उसका उसका वर्णन कर देंगे तो वह साहित्य न रहकर मात्र अति इतिहास रह जाएगा, अतीत की घटनाओं का ब्यौरा रह जाएगा। और साहित्य में क्या होता है कि साहित्य में साहित्यिक शैली में जब लिखते हैं तो उसमें कल्पना को सम्मिलित किया जाता है, जिससे ये नाटक बहुत ही प्रभावशाली बन गए हैं। इतिहास के बीच ही उन्होंने नाटकों में प्रेम और सौंदर्य के मधुर चित्र खींचे हैं। इस क्षेत्र में उनकी दृष्टि रोमांटिक होते हुए भी संयमित रही। इस तरह के नाटकों में स्कंदगुप्त, चंद्रगुप्त, ध्रुव स्वामिनी प्रमुख थे। इनमें राष्ट्रीय चेतना और सांस्कृतिक वातावरण की उपस्थिति सर्वत्र देखी जा सकती है और इन नाटकों में काव्य तत्व की प्रकृति ज़्यादा है। द्वितीय प्रकार के नाटक प्रसाद युगीन में हमें मिलते हैं रोमांचकारी नाटक। रौनक बनारसी का इंसाफ महमूद, हुसैन मियाँ जरीफ का लैला मजनू और अली बाबा आदि काल के आ, कह सकते हैं ये प्रसाद युगीन जो युग थे उसके प्रमुख रोमांचकारी नाटक हैं। इनके नाटकों में श्रृंगार पूर्ण वातावरण, उत्तेजक घटना विधान, कह सकते हैं वेशभूषा की तड़क भड़क व छिछले किस्म के संवाद से जनता का मनोरंजन करना प्रमुख उद्देश्य था।
नाटक कला की दृष्टि से इन्हें साहित्य नाटक नहीं माना जा सकता, परंतु क्योंकि ये इस युग के नाटक थे तो इनको रोमांचकारी नाटकों की श्रेणी में रखा गया। तृतीय प्रकार के नाटक जो इस युग में हमें मिलते हैं वह है पौराणिक नाटक। पौराणिक नाटक एक ओर तो नैतिक उपदेशों से भरे हुए हैं, किंतु दूसरी ओर उनमें रोमांचकारी प्रभाव उत्पन्न करने का भी प्रयास किया गया है। पौराणिक नाटकों में कुछ नाटक सुदर्शन आदि ने लिखे हैं। चौथे जो नाटक है वह है समसामयिक नाटक। इन नाटकों में समसामयिक समस्याओं को उठाया गया है, परंतु उनमें गंभीर विश्लेषण का अभाव है, उनमें हास्य का प्रयोग है या कह सकते हैं हास्य व्यंग्यात्मक है, परंतु अति नाटकीयता होने के कारण वे कह सकते हैं कि सस्ते किस्म के हास्य नाटकों ने नाटकों के दृश्य को क्षति भी पहुंचाई है। इसके उदाहरण हैं जैसे कि पांडेय बेचन शर्मा का उग्र का चार बेचारे और उज्बक, जीपी श्रीवास्तव का उलट फेर विवाह विज्ञापन, राधेश्याम कथावाचक का काउंसिल की मेंबर। इसी प्रकार से इस युग में यथार्थवादी नाटक भी लिखे गए हैं। इस युग में यथार्थवादी नाटकों की नींव भी पड़ी, जिसमें मानव जीवन की विविध समस्याओं का यथार्थ चित्रण गंभीरता पूर्वक किया गया है। इनमें प्रेमचंद का संग्राम नाटक विशेष रूप से उल्लेखनीय है। प्रसाद युग के नाटकों के संवादों संवाद पात्रों के चरित्र के उद्घाटन और कथानक को गतिशील बनाने में सहायक है। लेकिन संवाद योजना में एक कह सकते हैं कि प्रमुख कमी क्या है कि इसमें लंबे लंबे संवाद है या लंबे लंबे कथोपकथन है, जिससे क्या है जो कथानक का प्रवाह है उसमें बाधा आती है। और दूसरा इस युग की एक और कह सकते हैं कि जो इस युग के जो नाटक हैं उनमें क्या है कि उनको रंगमंच पर जल्दी से प्रदर्शित नहीं किया जा सकता, क्योंकि उसके अंदर कई कई समय का जो कह सकते हैं अंतराल है, वेशभूषा है, युद्ध का वातावरण है, संस्कृत निष्ठ शब्दावली है आदि के कारण इस युग के नाटकों को रंगमंच पर पूर्णतः प्रदर्शित नहीं किया जा सकता। लेकिन ये नहीं कह सकते कि रंगमंच पर बिल्कुल प्रदर्शित नहीं किया जा सकता। प्रसाद युगीन नाटकों की भाषा सशक्त है, किंतु कहीं कहीं नाटकीय तनाव धारण नहीं कर पाती। विशेषकर प्रसाद जी ने भाषा का प्रयोग भाव के अनुसार किया है, पात्रों के अनुसार नहीं किया। उनकी यहाँ कलात्मकता, अलंकारिकता, लाक्षणिकता के दर्शन होते हैं, यद्यपि कहीं कहीं उनकी भाषा बोझिल हो गई है। प्रसाद युग के नाट्य शैली ना तो दुखांत थे ना ही सुखांत थे, बल्कि उनमें दुखांत और सुखांत दोनों प्रकार की जो नाट्य शैलियाँ हैं उनका सुंदर समन्वय है। इस युग के नाटकों के अनुवाद भी हुए हैं। मैथिली शरण गुप्त ने भास के स्वपन वासव दत्ता का अनुवाद किया। रविंद्रनाथ ठाकुर और गिरीश घोष के नाटकों के भी अनुवाद हुए हैं इस युग में।
इसके पश्चात है प्रसादोत्तर स्वतंत्रता पूर्व हिंदी नाटक। इस युग तक आते आते भारत के सामाजिक राजनीतिक जीवन में आ, कोई परिवर्तन आया, कह सकते हैं काफ़ी परिवर्तन आया। अब जीवन में भावना और आदर्श का स्थान यथार्थ ने ले लिया। राष्ट्रीय स्वाधीनता संग्राम में मजदूर, किसान संपूर्ण भारतवासी थे, वो सम्मिलित हो गए। पारसी रंगमंच की लोकप्रियता कम हुई क्योंकि सिनेमा का प्रभाव अधिक बढ़ गया था। इस काल में दो प्रकार के नाटक लिखे गए, जिसमें थे प्रथमतः राष्ट्रीय चेतना पर आधारित नाटक, क्योंकि स्वतंत्रता का समय था, स्वतंत्रता कह सकते हैं कि हमें स्वतंत्रता प्राप्त नहीं हुई थी, स्वतंत्रता के लिए संघर्ष थी, जन जागृति थी, राष्ट्रीय चेतना की लहर थी, सांस्कृतिक जो भारतीय संस्कृति थी उसका कह सकते हैं चारों ओर प्रसार हो रहा था, तो इसीलिए इसी इसका प्रभाव जो था हिंदी साहित्य पर भी पड़ा। तो इसीलिए राष्ट्रीय चेतना पर आधारित नाटक भी इस काल में लिखे गए। राष्ट्रीय चेतना पर नाटक लिखने वालों में हरिकृष्ण प्रेमी, सेठ गोविंद दास तथा उदय शंकर भट्ट प्रमुख हैं। इन्होंने सांस्कृतिक पुनरुत्थान की चेतना से युक्त अपने नाटकों में समन्वयवादी दृष्टि व नैतिक मूल्यों को बल दिया। अर्थात कह सकते हैं कि समन्वयवाद की स्थापना की, नैतिक मूल्यों की स्थापना की। इनमें प्रमुख है हरिकृष्ण प्रेमी का रक्षाबंधन और आहुति, और इसी प्रकार से गो गोविंद वल्लभ पंत का है राज मुकुट, सेठ गोविंद दास का है कर्तव्य। द्वितीय प्रकार के नाटक इस युग में लिखे गए वे थे यथार्थपरक समस्या प्रधान नाटक। नाम से स्पष्ट है कि जो वास्तविकता पर आधारित थे, समाज के यथार्थ को इसमें प्रस्तुत किया गया था और समस्या प्रधान थे। समस्या प्रधान नाटकों में व्यक्ति के मन के द्वंद्व, स्वच्छंद प्रेम, विवाह समस्या, मूल्यों के विघटन आदि विषय प्रमुख रहे। यह पहली बार हुआ कि व्यक्ति पर नाटक लिखे गए और इस कोटि के नाटक लिखे गए, जैसे कि उपेंद्र नाथ अशक का एक प्रसिद्ध नाटक है अंजो दीदी, पांडेय बेचन शर्मा उग्र का है आवारा डिक्टेटर, और इसी प्रकार से हरिकृष्ण प्रेमी का छाया, लक्ष्मी नारायण मिश्र का संन्यासी और मुक्ति का रहस्य। समस्या प्रधान नाटकों में पात्र तो कम होते हैं एवं इनका जो कार्य व्यापार है वह भी सीमित होता है, परंतु इसमें जीवन के विभिन्न विषयों की प्रस्तुति नहीं होती। प्रमुख रूप से किसी समस्या को उभारा जाता है और लक्ष्मी नारायण मिश्र समस्या नाटकों के प्रतिनिधि नाटककार माने जाते हैं। जो चौथा प्रकार था जो नाट्य की विकास यात्रा के अंतर्गत वह है स्वातंत्र्योत्तर नाटक। नाम से स्पष्ट है कि भारत जब स्वतंत्र हुआ था हमारा भारतवर्ष, तो उसकी स्वतंत्रता के बाद जो नाटक लिखे गए वे स्वातंत्र्योत्तर नाटक कहलाते हैं। और इस पर इस काल के जो नाटक थे उसमें कई नई प्रवृत्तियाँ दिखाई पड़ी।
जो कि केवल नाटक में ही नहीं हुआ, यह संपूर्ण साहित्य पर इसका प्रभाव पड़ा, चाहे वह कहानी हो, चाहे निबंध हो, चाहे कह सकते हैं उपन्यास हो, चाहे कविता हो, हमें सभी साहित्यिक क्षेत्रों में गद्य पद्य में यह प्रवृत्ति हमें देखनी पड़ेगी, देखने को मिलती है कि इसमें नई प्रवृत्तियों का प्रादुर्भाव हुआ, जो कि प्रमुख रूप से थी आधुनिकता बोध एवं विसंगति बोध। स्वतंत्रता के बाद नवनिर्माण की आकांक्षा ने लोगों में उत्साह का संचार किया। नवनिर्माण हम कह सकते हैं कंस्ट्रक्शन हो गया, औद्योगिकरण हो गया। तो इससे क्या हुआ कि लोगों में मन में उत्साह भी था कि हम अब स्वतंत्र हैं, हम अपनी इच्छा से अपना जीवन जी सकते हैं। औद्योगिकरण बहुत हुआ इस काल में और और स्वतंत्रता तो थी ही, लेकिन इस दिशा में मिली असफलता से उत्पन्न मोह भंग ने लोगों को निराश व कुंठित भी किया, क्योंकि सभी लोग सफल होना चाहते थे, परंतु उनमें जब उनको उस क्षेत्र में सफलता नहीं मिली तो साधारण सी बात है कि हम निराशा और कुंठा के भाव से भर जाते हैं। इन परिस्थितियों में मध्यम वर्ग सर्वाधिक प्रभावित हुआ। अतः इस दौर में जो नाटक लिखे गए उनमें मध्य वर्ग की आशाओं, आकांक्षाओं व विडंबनाओं का चित्रण किया गया है। इन नाटककारों ने आधुनिकता बोध के नाटक लिखे। इन्हें नवलेखन नवलेखन के दौर के नाटक या नया नाटक नाम से भी जाना जाता है। जिस प्रकार की प्रवृत्तियाँ नई कहानी, नई कविता में मिलती हैं, वैसे ही नए नाटकों में भी मिलती है। भुवनेश्वर प्रसाद के असर नाटक से आधुनिकता बोध का आरंभ माना जाता है। तो यह एक महत्वपूर्ण प्रश्न है कि अगर हम कहें कि आधुनिकता बोध का आरंभ किससे माना जाता है नाटकों में, तो भुवनेश्वर प्रसाद का जो नाटक है असर, उससे आधुनिकता बोध का आरंभ माना जाता है। इन्हीं के दूसरे नाटक तांबे के कीड़े से विसंगति बोध के नाटक की शुरुआत होती है। विसंगति बोध का अर्थ है मानव जीवन का निरुद्देश्य और अर्थहीन होना। जब मनुष्य को लगे कि उसका जीवन व्यर्थ है, उसके जीवन का कोई औचित्य नहीं है, वह यूँ ही जीवन जिए जा रहा है, जीवन जिए जा रहा है, वही सुबह उठना, वही सो जाना, वही खाना, वही जो दिनचर्या है, और अपने जीवन से मायूसी, निराशा का महसूस होता है, तो वह विसंगति बोध कहलाता है। कामू, सैमुअल बेकेट की पाश्चात्य अवसर्ड परंपरा से मिलते जुलते ऐसे नाटक काफ़ी मात्रा में लिखे गए हैं। आधुनिकता बोध को स्थापित करने की दृष्टि से धर्मवीर भारती का अंधा युग, मोहन राकेश के आधे अधूरे, आषाढ़ का एक दिन, लहरों के राजहंस उल्लेखनीय है। धर्मवीर भारती का अंधा युग में महाभारत युद्ध के उपरांत की जिन परिस्थितियों व घटनाओं को प्रस्तुत किया गया है, वह द्वितीय विश्व युद्ध के बाद की घटनाओं का प्रतीकात्मक चित्रण करती है। तो कहने का तात्पर्य हम यह कह सकते हैं कि महाभारत का कथानक लेकर, कह सकते हैं एक पौराणिक कथानक लेकर उससे जो वर्तमान की है स्थिति उसका चित्रण किया गया है। जब कभी क्या होता है कि जब कभी लेखक अपने आप को वर्तमान की किसी स्थिति पर अपने भावों की अभिव्यंजना करने में असमर्थ पाता है, तो वो क्या करता है, कुछ ऐसे अगर कह सकते हैं प्रतीक चिन्ह ले लेता है जिसके माध्यम से वह उस घटना का विवरण करता है। तो महाभारत का युद्ध जो उचित नहीं था और द्वितीय विश्व युद्ध वह भी महाविनाश का कह सकते हैं का ही प्रतीक है। तो दोनों में साम्य के आधार पर घटनाओं का प्रतीकात्मक रूप में चित्रण किया गया है। अपनी प्रतीकात्मकता से यह नाटक सिद्ध करता है कि कोई भी लड़ाई सत्य के लिए नहीं बल्कि सत्य से हटकर होती है। दोनों पक्ष सत्य होते, कोई कम और कोई अधिक होता है। मोहन राकेश ने मूलतः आधुनिक मानव के द्वंद्व तनाव को अपने नाटकों का विषय बनाया है। रंगमंच के स्तर पर मोहन राकेश प्रसाद जी की सीमाओं का अतिक्रमण करते हैं। इनकी भाषा चरम रचनात्मक तथा नाटकीय संभावनाओं से युक्त है। आषाढ़ का एक दिन की कथा कालिदास की प्रणय कथा है। यह नाटक सत्ता और सृजनात्मकता के द्वंद्व और जटिल संबंधों को व्यक्त करती है। वहीं लहरों के राजहंस गौतम बुद्ध के भ्राता नंद के द्वंद्व को प्रकट करती है। इसमें राग विराग, मोह त्याग, संसारिकता, आध्यात्मिकता के द्वंद्व को सफलतापूर्वक उभारा गया है। वहीं आधे अधूरे यथार्थ की सीधी अभिव्यक्ति करने वाला एक आडंबर ही नाटक है, जो आधुनिक मध्यवर्गीय परिवार के टूटने बिखरने की कथा है। कह सकते हैं कि आधे अधूरे नाटक वास्तव में यह बताता है कि हर व्यक्ति स्वयं क्या है, आधा अधूरा है, लेकिन वह दूसरों में पूर्णता की तलाश करता है। कुछ आलोचकों ने तो इस नाटक के संबंध में कहा है कि आधे अधूरे आधुनिक भाव बोध और आधुनिक रंग चेतना का पहला नाटक है। लक्ष्मी नारायण लाल इसी समय के एक अन्य महत्वपूर्ण नाटककार हैं, जिन्होंने मादा कैक्टस नाटक में कला को प्रणय के अंतर विरोध को आ, आ, प्रस्तुत किया है। यह नाटक एक दूसरे स्तर पर पीढ़ियों के मूल्यों के संघर्ष को प्रकट करता है। पीढ़ियों के तात्पर्य है कि कह सकते हैं कि आ, एक युवा पीढ़ी होगी और एक उससे पूर्व की पीढ़ी होगी, यानी कि दो पीढ़ियों के भीतर जो अंतराल आता है विचारधारा का, उसको यह प्रकट करता है। लक्ष्मी नारायण लाल लघु नाटकों के लिए प्रसिद्ध हैं, जो भले ही पाश्चात्य रंग शिल्प और आधुनिकता के प्रयोग हों पर है यथार्थवादी। मोहन राकेश की परंपरा में ही एक अन्य नाम आता है सुरेंद्र वर्मा। इन्होंने खास तौर पर आधुनिक जीवन के तनाव को, तलखी को व्यक्त करने की कोशिश की है। द्रौपदी, सूर्य की अंतिम किरण से सूर्य की पहली किरण तक आठवां सर्ग इनके प्रमुख नाटक हैं। द्रौपदी में आधुनिक आधुनिक मनुष्य के बहुमुखेटेपन को व्यक्त किया गया है। सूर्य की अंतिम किरण से पहली किरण तक में स्त्री के काम मनोविज्ञान को बहुत काव्यात्मकता के साथ व्यक्त किया गया है। आठवां सर्ग में अश्लीलता और लेखकीय अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का प्रश्न उठाया गया है। इस काल में भ्रष्टाचार, पीढ़ियों के संघर्ष, संबंधों की अर्थहीनता, समसामयिक व्यंग्य, राजनीतिक संदर्भ आदि के विषयों पर नाटक भी लिखे गए हैं।
स्वतंत्रोत्तर नाटकों की द्वितीय प्रवृत्ति है पाश्चात्य रंग शिल्प पर आधारित नाटक, जिसमें सूत्रधार, कथाविहीनता, नायकहीनता का प्रचलन दिखाई देता है। हिंदी नाटकों को नवीनता की ओर उन्मुख करने में रमेश बख्शी जी का योगदान महत्वपूर्ण है। उन्होंने नाटक में भाषा, परिवेश व संदर्भ में बोल्डनेस का मुहावरा चलाया। सत्तर के दशक के दशक तक हिंदी नाटक की रंगमंचीयता काफ़ी खुली और कथा के स्तर पर उसमें विस्तार और सूक्ष्मता आ गई। सत्तर के बाद की नाट्य रचना अपने समय के जटिल यथार्थ से टकराती है, रंग चेतना की भी पूरी रक्षा करती है। इन नाटकों की अंतर्वस्तु काफ़ी व्यापक है और इस युग कह सकते हैं कि इस प्रकार की प्रकृति के जो नाटककार हैं या प्रवृत्ति के जो नाटककार हैं वे हैं सर्वेश्वर दयाल और इनके नाटक का नाम है बकरी। ज्ञानदेव अग्निहोत्री के नाटक का नाम है शतुरमुर्ग और भीष्म साहनी के नाटक का नाम है कबीरा खड़ा बाजार में और मुआवजे और बृजमोहन शाहकृत त्रिशंकु। इनमें ज्ञानदेव अग्निहोत्री तथा बृजमोहन शाह नाटक से रंगमंच की ओर नहीं बल्कि रंगमंच की सक्रियता से लेकर नाटक रचना की ओर अग्रसर हुए हैं। ज्ञानदेव के शतुरमुर्ग में प्रतीक और फैंटेसी का प्रयोग की विशेष है और बृजमोहन शाह के त्रिशंकु की रंगमंचीयता, गतिशीलता महत्वपूर्ण है। इसके साथ ही कई महत्वपूर्ण निर्देशकों ने भी अपनी कल्पना से नाटकों को समृद्ध किया। इनमें प्रमुख है इब्राहिम अलकाजी, श्यामानंद जालान, सत्यदेव दुबे, हबीब तनवीर, सत्यव्रत सिन्हा आदि। तृतीय प्रवृत्ति रही इस काल के नाटकों में नुक्कड़ नाटक। हिंदी नाट्य परंपरा के विकास में एक धारा नुक्कड़ नाटकों की भी है। आपने देखा होगा कि गली मोहल्लों में कई बार जो नाटक किए जाते हैं नुक्कड़ों पर, उन्हें नुक्कड़ नाटक कहा जाता है। तो नुक्कड़ नाटकों में जीवन की समस्याओं को रंगमंच या तामझाम के बिना ही सामने रखने की कोशिश की जाती है। बड़े साधारण रूप में उपस्थित किया जाता है। बहुत सारे खर्चे की इसके में आवश्यकता नहीं होती। यह कुल मिलाकर जनता और रंग जो कर्मी है के बीच का संवाद है और यह आश्वासन देता है कि रंगमंच को शास्त्रीय अड़चनों के बिना भी सामने रखा जा सकता है, साधारण रूप में रख रखा जा सकता है। जो हमारा कथ्य है हम उसको प्रस्तुत प्रस्तुत कर सकते हैं, प्रकट कर सकते हैं। हबीब तनवीर नुक्कड़ नाटकों के प्रतिनिधि माने जाते हैं। तो यह एक महत्वपूर्ण प्रश्न है कि नुक्कड़ नाटकों के प्रतिनिधि नाटककार कौन है या रंगमंचकार कौन है? हबीब तनवीर। तो हम निष्कर्ष रूप में कह सकते हैं कि समग्रतः हिंदी नाटक के क्षेत्र में स्वतंत्रोत्तर काल भारतेंदु काल के बाद सर्वाधिक सक्रियता का काल रहा। इस दौर में कथ्य और शिल्प के स्तर पर तीव्र परिवर्तनों ने हिंदी नाटकों को एक नई दिशा दी। इलेक्ट्रॉनिक संचार और माध्यमों के दबाव के बावजूद यह परिवर्तन हिंदी नाटक के विकास के प्रति आश्वस्त करता है। इस प्रकार से जो हिंदी नाट्य की विकास यात्रा थी उसका अध्ययन हमने इन भागों के अंतर्गत किया। और जो हिंदी कह सकते हैं कि नाट्य की जो विकास यात्रा है उसमें हमने यह ध्यान रखना है कि जो जो इस युग के नाटक थे या कह सकते हैं जो नाट्य की यात्रा थी वह कितने भागों में थी, तो वह सबसे महत्वपूर्ण है कि इसमें हमें चार भागों में हमने नाटकों को बांटा था। प्रसाद युगीन नाट पूर्व नाटक हिंदी नाटक, प्रसाद युगीन हिंदी नाटक, प्रसादोत्तर स्वतंत्रता पूर्व हिंदी नाटक और स्वतंत्रोत्तर हिंदी नाटक। तो आज की वीडियो यहीं पे ध्यान समाप्त होती है। धन्यवाद।